नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग अगर आपके मान में ऐसा ख्याल था कि कि एक साल पॉर्णा स्नाप्जागों 712 और जो रियल्मी और शार्मी लिखे आने बाला है कि जो स्नाप्जागों 720 ची बहुत ही बड़ी आए कि सच में बड़ी आए या पर कमपणी हमें उनलू बना रहे है तो चले शुरू करते है अचका वीडियो बिना कोई बाग कर आए और ये वीडियो शुरू करने से पहले अगर ये वीडियो का पसंद आए तो वीडियो के लाइक देदेना अगर वीडियो ना पसंद आए तो वीडियो के लाइक देदेना तो चले शुरू करते है आजका वीडियो तो पहले हम देख लेते कि दोनोर प्रोसेसार कीस डेट पे लांच हुआ है Snapdragon 720G launch हुआ है 2020 quarter 1 पे और Snapdragon 712 launch हुआ है 2019 quarter 1 पे मतलब एक साल पहले Snapdragon 712 launch हुआ है तो दोनो प्रोसेसर कहां में exact comparison शुरू करेंगे दोनो का प्रोसेसर आर्किटेक्ट्चर को देखके Snapdragon 720G बनाए 8 nanometer architecture के उपार Snapdragon 712 बनाए 10 nanometer architecture के उपार यह nanometer नमर जितना कम होता है बो प्रोसेसर उत्ता है ज्यादा पावर एफिशेंट होता है तो पावर एफिशेंटी के मामले में Snapdragon 720G बेटर है आप हम देखते हैं दोनोर प्रोसेसर का core configuration Snapdragon 720G में दो हाई-पार्फोरमेंस कोटेक्स A76 कोरे जिसका स्पीड है 2.3 GHz और 6 लो पार्फोरमेंस कोटेक्स A55 कोरे जिसका स्पीड है 1.8 GHz और Snapdragon 712 में दो हाई-पार्फोरमेंस कोटेक्स A75 कोरे जिसका स्पीड है 2.3 GHz और 6 लो पार्फोरमेंस कोटेक्स A55 कोरे जिसका स्पीड है 1.7 GHz तो अब देख सकते है, Snapdragon 720 में दरसल एक जनरेशन नया core इस्तमल हुआ, इसलिए core configuration के मामले में Snapdragon 720 ची बेटा रहे तो अब हम देखते हैं, दोनों processor का maximum display support और video playback capability Snapdragon 720 जी में maximum full HD plus तक का display का support है, लेकि Snapdragon 720 में maximum QHD plus तक का display का support है दोनों ही processor में हमें HDR10 का support मिलता है, और दोनों ही processor 4K ultra HD quality में video playback कर सकता है तो इसका मदलब maximum display support के मामले में Snapdragon 720 थोड़ा सा बेटा रहे अब हम देखते हैं, दोनों processor का network connectivity, Snapdragon 720G और Snapdragon 720 दोनों ही processor में cat 15 download link है जिसका speed है 800 Mbps और cat 13 upload link है, जिसका speed है 150 Mbps तो अब देख सकते हैं, network के मामले में दोनों ही processor बिल्कुल सेंग, और Snapdragon 720G और Snapdragon 712 दोनों processor में से जो सबसे main difference है, network के मामले में बोग दरसल, Snapdragon 720G में Nivig का support है Nivig दरसल इंडिया का खुद का GPS navigation system है, लेकि Snapdragon 712 में ए फीचर नहीं है अब हम देखते हैं, दोनों processor का maximum camera support, Snapdragon 720G और Snapdragon 712 दोनों भी processor में single camera में 192 Mbps और dual camera में 16-16 Mbps का support है तो इसका मतलाब बहुत ही budget range में हमें Snapdragon 720G के साथ ए 108 Mbps sensor भी हमें दिख सकता है अब हम देखते हैं, दोनों processor का maximum RAM support Snapdragon 720G और Snapdragon 712, दोनों भी processor में dual channel LPDDR4X RAM है और दोनों processor में RAM का speed है, बहुत है 1866 Mbps तो इसका मतलाब RAM के मामले में दोनों processor बिल्कुल सें और अगर मैं दोनों processor का maximum storage type support की बात करूँ तो अब देख सकते हैं दोनों processor में eMMC 5.1 और EOPS 2.1 का support है तो इसका मतला storage type support के मामले में भी दोनों बिल्कुल सें तो दोनों processor के बिच में comparison काड़ी का सबसे आसंतरी क्या है Antutu Benchmark score, Geekbench score, AI score और GPU score अब हम देखेंगे दोनों processor का Antutu Benchmark score क्या है Snapdragon 712 का Antutu Benchmark 8 का score है 2,28,000 जो कि आकर का Realme XT का score है और Snapdragon 720G का Antutu Benchmark 8 का score है 2,70,000 से लेके 3,00,000 के आसपास जो की मेरा expectation है क्योंकि मैंने अलाग-अलाग website से एक conclusion निकाल है इसलिए आप कह सकते हैं कि यह Antutu score के मावले में Snapdragon 720G better होगा Snapdragon 712 के मुकाबले और अगर मैं दोनों processor के Geekbench score की बात करूँ तो अब देख सकते Snapdragon 720G में single core में score है 5,6,9 और multicore में score है 1,755 और Snapdragon 712 में single core में score है 4,0,4 और multicore में score है 14,5,1 वैसे यह मैंने जो Snapdragon 720G का score निखाला है Geekbench में यह दारसल Redmi Note 2 का score है और अगर मैं दोनों processor का सबसे main चीज़ जो के graphics का इसके बारे में बात करूँ तो देख सकते Snapdragon 720G में जो GPU उसका नाम है Adreno 618 Snapdragon 712 का GPU पार्फोर्मेंस बोहे 46.9 GFLOPs और Snapdragon 720G का GPU पार्फोर्मेंस बोहे 61.8 GFLOPs इसका मतलब Snapdragon 720G का graphics processing power बेठा है Snapdragon 712 से यहाँ पर मैं graphics related और भी कुछ information आपको देता हूँ आप इस next picture में देख सकते है यह दर असल UNTODO GPU score है UNTODO GPU score भी Snapdragon 712 score करता है 61,000 और Snapdragon 720G score करता है 73,000 और इस picture में भी आप देख सकते है Snapdragon 712 का GPU score है बस 90 और Snapdragon 720G का GPU score है 97 तो इसका मतलब GPU score के मामले में Snapdragon 720G 100% Snapdragon 712 से बिटारे अब हम देखते हैं दोनों पाइसर का है AI मतलब Artificial Intelligence score Snapdragon 712 में जो AI चीप है उसका नामे DSP 685 और Snapdragon 720G में जो AI चीप है उसका नामे DSP 692 Snapdragon 712 का जो AI score बोहे 9729 और Snapdragon 720G का जो GPU score बोहे 12-13,000 के बीच में तो इसका मतलब AI score के मामले में Snapdragon 720G अब्यसली बेटारे और अगर मैं दोनों पाइसर के PUBG जैसे गेंप लेगी बात करूँ तो यहां पर आप देख सकते दोनों में HD सेटिंग्स विध हाई फ्रेमरेट का साधान PUBG खेल सकते तो आप बाड़ी इस वीडियो के कॉम्प्रेशन की अपने पूरे वीडियो में देख लिया स्नापड्रागों 720G, स्नापड्रागों 712 से बहुत ज्यादा आगे बिल्कुल भी नहीं है मतला थोरा से अप्गरेट भार्षन है अगर दोनों पाइसर में से आगर मैं कोई एक वीनर को चुनता हो तो अब्यसली वह स्नापड्रागों 720G लेकिन इसका मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि स्नापड्रागों 712 से स्नापड्रागों 720G बहुत ज्यादा आ गए तो आज का वीडियो इस तक उमीदे एक कॉंपरेशन आपको पसंद आ होगा फ्यूचर में आप और ऐसे कॉंसे कॉंपरेशन देखना चाहते मुझे निसे कॉंपरेशन में बताना मैं उसके ओपर वीडियो ज़रू बनाऊंगा तो मिलता अगली वीडियो पर तक स्टेट रूटने और अलों से मेंबर थिंक पॉजिटिए बी पॉजिटिए थैंक यू